Welcome to N C Guru YouTube channel. तो गाइस आज हम आपको एनसीसी का ए सर्टिफिकेट, बी सर्टिफिकेट और सी सर्टिफिकेट के बारे में जानकारी देंगे। ये सर्टिफिकेट कहाँ मिलते हैं, कैसे मिलते हैं, इसकी सारी जानकारी आपको इस वीडियो के माध्यम से मिलने वाली है। तो आज आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं, वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना चैनल को नहीं भूलना। ऐसी वीडियो एनसीसी के बारे में हम आपके लिए लाते रहते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको सर्टिफिकेट दिखा देता हूँ। ये है दोस्तों एनसीसी का ए सर्टिफिकेट, ये है दोस्तों एनसीसी का बी सर्टिफिकेट और दोस्तों ये है एनसीसी का c certificate. जी हाँ दोस्तों, देखो आप एनसीसी का c certificate. तो दोस्तों ये ए सर्टिफिकेट, बी सर्टिफिकेट और c certificate कहाँ से मिलते हैं, इसकी जानकारी आप देख सकते हैं। सबसे पहले दोस्तों आपको ए सर्टिफिकेट लेना होगा। तो ए जैसे कि आपने नाइन्थ किया, फिर आपने टेंथ किया, फिर इलेवेंथ किया, फिर ट्वेल्थ किया, फिर बी ए बी एस सी ये किया, ठीक है दोस्तों, ऐसे ही इसका कोर्स है। तो सबसे पहले आपको ए सर्टिफिकेट लेना होगा। तो आपको ए सर्टिफिकेट कहाँ से मिलेगा, ये क्वेश्चन आता होगा, सर ए सर्टिफिकेट कहाँ से मिलेगा हमें। तो सबसे पहले आपको नाइन्थ क्लास में एडमिशन लेना होगा। अब नाइन्थ क्लास में एडमिशन की जब बात आती है तो आपको नाइन्थ उस कॉलेज में एडमिशन लेना है जिस कॉलेज में एनसीसी है, ठीक है दोस्तों। यानी आपने अगर आपके यहाँ मान लेते हैं आप दोस्तों, आपके यहाँ है आरपीपीजी कॉलेज है कोई, ठीक है दोस्तों, तो उसमें आपके यहाँ एनसीसी है और आपने दूसरे कॉलेज में एडमिशन ले लिया तो आपको एनसीसी का ये सर्टिफिकेट और एनसीसी नहीं मिलेगी। आपको उसी कॉलेज में एडमिशन लेना होगा जिस कॉलेज में एनसीसी का कोर्स अवेलेबल है। तो आपने जब नाइन्थ क्लास में एडमिशन ले लिया, आपकी नाइन्थ में परेड होंगी और होंगी आपकी टेंथ में परेड, फिर होगा आपका एग्ज़ाम जनवरी में, फिर आपको ये सर्टिफिकेट मिल जाएगा एग्ज़ाम पास होने के बाद। जब आप ये सर्टिफिकेट प्राप्त कर लेते हैं, ये सर्टिफिकेट आपको जब मिल जाता है दोस्तों, फिर आप आ गए नाइन्थ, आपने क्रॉस कर दिया इलेवेंथ में, जब आपने एडमिशन लिया नाइन्थ टेंथ पास होने के बाद ये सर्टिफिकेट मिल गया। फिर आप आ गए इलेवेंथ क्लास में। इलेवेंथ क्लास में आपने उसी कॉलेज में एडमिशन लेना है जिस कॉलेज में एनसीसी का कोर्स अवेलेबल है, ठीक है दोस्तों। फिर आपने एनसीसी ज्वाइन की, फिर आप इलेवेंथ आपने परेड की, ट्वेल्थ क्लास में जब पहुँचे फिर आपने एनसीसी का भी एग्ज़ाम दिया, फिर आपको एनसीसी का बी सर्टिफिकेट मिल चुका है,
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
अवेलेबल है।
ठीक है दोस्तों, फिर आपने एनसीसी ज्वाइन की, फिर आप इलेवेंथ आपने परेड की, ट्वेल्थ क्लास में जब पहुँचे फिर आपने एनसीसी का भी एग्ज़ाम दिया, फिर आपको एनसीसी का बी सर्टिफिकेट मिल चुका है दोस्तों। फिर आपका बी सर्टिफिकेट आ जाएगा और आपको बी सर्टिफिकेट मिल जाएगा। आप बात करते हैं दोस्तों c certificate की। पहले क्या होता था दोस्तों, लगभग छः साल पहले आपको इलेवेंथ क्लास में बी सर्टिफिकेट दे दिया जाता था और आपको ट्वेल्थ क्लास में c certificate मिल जाता था। एक साल के अंदर c certificate आपको मिल जाता था। लेकिन अब ये ख़त्म कर दिया है नियम, अब आपको ग्रेजुएशन करना होगी। सही सुना बिल्कुल आपने, आपको ग्रेजुएशन करना होगी, आपको बीए करना होगा या बीएससी करना होगी। ठीक है दोस्तों, तब आपको c certificate NCC का मिलेगा। ये है दोस्तों एनसीसी का c certificate. जिसके पास एनसीसी का c certificate आपको मिल चुका है तो समझिए आप आर्मी में नब्बे परसेंट फौजी आप बन चुके हैं। आपका सपना साकार होने वाला है दोस्तों, अगर आपको c certificate मिल जाता है। इसके बहुत ही ज़्यादा बेनिफिट हैं, हमने इसके बेनिफिट बताए हैं, आप देख सकते हैं, वीडियो आपको मिल जाएगी, हमारी बहुत वीडियो हमने अपलोड की है आप लोगों के लिए। तो ये अब बात करते हैं एनसीसी का c certificate कैसे मिलेगा। सबसे पहले आपको नाइन्थ और टेंथ में मिला ये सर्टिफिकेट, इलेवेंथ ट्वेल्थ क्लास में मिला आपको बी सर्टिफिकेट, और फिर आपको बीए और बीएससी में जब आपने एडमिशन लिया उस कॉलेज में, डिग्री कॉलेज में जिसमें एनसीसी का कोर्स अवेलेबल था या है, फिर आपको एनसीसी का c certificate मिल जाएगा। लेकिन आपको नहीं रनिंग करना होगी, नहीं इसका एग्ज़ाम देना होगा, आपको एनसीसी का ए सर्टिफिकेट दिखाना है और एनसीसी का बी सर्टिफिकेट आपको दिखाना होगा। जब आप दोस्तों एनसीसी का ए सर्टिफिकेट और बी सर्टिफिकेट दिखाते हैं, कब दिखाओगे आप? जिस दिन एनसीसी की भर्ती होगी उस दिन आपको एनसीसी का ए और एनसीसी का बी सर्टिफिकेट लेके जाना है और पीआई स्टाफ को, एएनओस को दिखाना है कि सर ये देखिए मेरे पास एनसीसी का ए और बी सर्टिफिकेट मैं कर चुका हूँ, अब मैं सी में अप्लाई करना चाहता हूँ। बिना रेस के और बिना किसी मेडिकल के और बिना एग्ज़ाम के आपको c certificate में एडमिशन मिल जाएगा।
आपको बीए फर्स्ट ईयर अगर आपका है आपकी परेड होगी, बीएससी फर्स्ट ईयर है आपकी परेड होगी, सेकेंड ईयर में पहुंचे आप बीए फर्स्ट ईयर में परेड होगी।
रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का।
ए और एनसीसी का बी सर्टिफिकेट लेके जाना है और पीआई स्टाफ को, एएनओ को दिखाना है कि सर ये देखिए मेरे पास एनसीसी का ए और बी सर्टिफिकेट मैं कर चुका हूँ, अब मैं सी में अप्लाई करना चाहता हूँ। बिना रेस के और बिना किसी मेडिकल के और बिना एग्ज़ाम के आपको सी सर्टिफिकेट में एडमिशन मिल जाएगा। आपको बीए फर्स्ट ईयर अगर आपका है आपकी परेड होगी, बीएससी फर्स्ट ईयर है आपकी परेड होगी, सेकेंड ईयर में पहुंचे आप बीए फर्स्ट ईयर में परेड होगी और आपका जनवरी में एग्ज़ाम हो जाएगा। बीए फर्स्ट ईयर में आपका परेड हुई और लास्ट जब सेकेंड ईयर में आप पहुंचेंगे जो जनवरी आएगी दोस्तों, उसमें आपका एग्ज़ाम c certificate का हो जाएगा। यानी आपके टोटल अगर हम साल की बात करते हैं तो आपकी फाइव साल यानी पाँच साल आपकी जाती हैं और आपको ए बी सी तीनों सर्टिफिकेट आपको मिलते हैं। यानी आपने पाँच साल में तीन सर्टिफिकेट आपको मिलते हैं दोस्तों। तो ये c certificate का आपका एग्ज़ाम आता है, ये थोड़ा टफ आता है, इसकी आपको तैयारी कुछ ज़्यादा करनी पड़ेगी। ए और बी सर्टिफिकेट का नॉर्मल एग्ज़ाम आता है, ये तो आप हंस के भी पास कर देते हैं, लेकिन अब क्या है दोस्तों, एनसीसी की बहुत ज़्यादा मांग हो चुकी है, इस वजह से आपका एग्ज़ाम थोड़ा टफ एग्ज़ाम आने लगा है। तो मेरी उम्मीद यह है आपसे वीडियो को शेयर लाइक कर दें दोस्तों, और हम भी आप लोगों के लिए मेहनत करते हैं। और अपनी एक राय क्या है कमेंट में ज़रूर बताएं दोस्तों। नेक्स्ट वीडियो कैसी चाहिए कमेंट में बताएं। आप हमें इंस्टा पर भी फॉलो कर सकते हैं ncc Guru सर्च करके, फेसबुक पर भी, और मैंने एक ग्रुप बना रखा है एनसीसी इंक्वायरी सेंटर, उस ग्रुप में आप ज़रूर ज्वाइन हो जाएं दोस्तों, ताकि मैं जो नोटिफिकेशन की वीडियो होती है सबसे पहले उसमें डालता हूं और आपका जो भी क्वेश्चन है आप उसमें पूछ सकते हैं। बिल्कुल आपको फ्री में पीडीएफ मिलेंगे, सब वीडियो के क्वेश्चन आंसर के पीडीएफ मिलेंगे दोस्तों। तो वीडियो कैसी लगी एक बार कमेंट में ज़रूर बता दें दोस्तों, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के लिए। जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।